हेलो एवरीवन, study class में आपका स्वागत है। लूसेंट बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का ये चैप्टर 1.16 आकलन एवं मूल्यांकन आज हम पढ़ेंगे और इसके पहले का चैप्टर मैंने ऑलरेडी बना चुका हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। तो आइए चलते हैं अध्याय 1.16 आकलन एवं मूल्यांकन, इसको पढ़ेंगे और अच्छे से समझेंगे। मूल्यांकन शिक्षण प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण अंग है। वैदिक काल में शिक्षार्थी का मूल्यांकन मौखिक परीक्षाओं के रूप में होता था। इनका मुख्य उद्देश्य विद्यार्थी की स्मृति तथा स्वीकृति यानी रिकॉल एंड रिकॉग्निशन की क्षमता का मूल्यांकन करना होता था। हमारे देश में अठारह सौ चौवन ईस्वी में वुड के घोषणा पत्र के पश्चात तथा अंग्रेजी शिक्षा पद्धति के प्रसार के फलस्वरूप परीक्षाओं को महत्व मिलने लगा। मूल्यांकन की प्रक्रिया मापन एवं परीक्षा के अपेक्षाकृत अधिक विस्तृत प्रक्रिया है। मूल्यांकन के अंतर्गत शिक्षण और अधिगम की प्रक्रिया, शिक्षण विधियों, शैक्षिक उद्देश्यों, शिक्षण प्रभावशीलता, विद्यार्थी की सफलता को जानकर उसको उचित निर्देश देना इत्यादि आता है। कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ का मत है कि मूल्यांकन एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो शिक्षा की संपूर्ण प्रणाली का अभिन्न अंग है तथा जिसका शैक्षिक उद्देश्यों से घनिष्ठ संबंध है। यह शिक्षार्थी की आदतों तथा अध्यापक के पढ़ाने की पद्धतियों पर गहरा प्रभाव डालती है तथा इस प्रकार यह शैक्षिक उपलब्धि की इस प्रकार यह शैक्षिक उपलब्धि के मापन एवं सुधार में सहायक होता है। मुदालियर कमिश्नर ने कहा है, परीक्षा और मूल्यांकन का शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण स्थान है। शिक्षार्थियों ने अपने अध्ययन काल में किस सीमा तक उन्नति की है, इसकी जांच शिक्षक तथा अभिभावक दोनों के लिए आवश्यक है। इसके बाद है शैक्षिक मूल्यांकन के उद्देश्य यानी aims of evaluation, aims of educational evaluation. शैक्षिक मूल्यांकन के उद्देश्य। शैक्षिक मूल्यांकन निम्नलिखित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए किया जाता है। शिक्षार्थियों की शैक्षिक उपलब्धि के स्तर का निर्धारण करने के लिए, शिक्षार्थियों की शैक्षिक निष्पत्ति के आधार पर निर्देशन एवं परामर्श प्रदान करने के लिए, विद्यार्थियों की असफलताओं का कारण पता कर उनका उपचार करने हेतु, विद्यार्थियों की ग्रेडिंग, वर्गीकरण तथा प्रोन्नति करने के लिए, विद्यार्थियों की योग्यता के आधार पर पुरस्कार एवं छात्रवृत्ति प्रदान करने हेतु, शिक्षण में गुणात्मक सुधार हेतु अधिगम के वातावरण में सुधार करने के लिए, समाज तथा अभिभावकों को जवाबदेही हेतु नियमित रूप से उनके बच्चों की उपलब्धि एवं उन्नति का पता लगाने हेतु, शिक्षक की शिक्षण प्रभावशीलता को जानने के लिए।
नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षण विधियों में परिवर्तन या सुधार करने हैं तो पाठ्यक्रम एवं पाठ्य पुस्तकों में ऐसे बिंदुओं का पता लगाना जिनमें परिवर्तन या परिमार्जन की आवश्यकता है। इसके आगे है मूल्यांकन के प्रकार यानी काइंड्स ऑफ इवैल्यूएशन। मूल्यांकन के प्रकार पढ़ेंगे। मूल्यांकन मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। पहला है अल्पकालीन या क्रमानुसार मूल्यांकन यानी short term of formative evaluation. अल्पकालीन मूल्यांकन का अभिप्राय उस मूल्यांकन से है जो सत्र के बीच में अनेक बार विद्यार्थियों की शैक्षिक एवं व्यक्तित्व संबंधी उन्नति एवं विकास को जानने के लिए किया जाता है। इस मूल्यांकन द्वारा विद्यार्थी के विकास तथा पाठ्यक्रम के विकास का पता लगाया जाता है। इस मूल्यांकन से शिक्षण और अधिगम की प्रक्रियाओं को पुनर्बलन मिलता है। इस मूल्यांकन के अंतर्गत शिक्षा में दिन प्रतिदिन किया जाने वाला मूल्यांकन, साप्ताहिक तथा मासिक मूल्यांकन, प्रयोगशाला में मूल्यांकन एवं अनेक कार्यक्रमों का मूल्यांकन आता है। कुछ कुछ विद्यालयों में इसे आंतरिक मूल्यांकन यानी इंटरनल असाइनमेंट भी कहते हैं। लाभ यानी मेरिट्स। अल्पकालीन मूल्यांकन से होने वाले लाभ निम्नलिखित हैं। इस प्रकार का मूल्यांकन विद्यार्थी को व्यक्तिगत रूप देने में सहायक होता है। इससे विद्यार्थी अपनी उन्नति को जानकर अपनी शैक्षिक उपलब्धि में सुधार कर सकता है। इस मूल्यांकन के अंतर्गत विषय वस्तु को छोटे छोटी इकाइयों में बांटा जाता है, जिससे छात्रों को संपूर्ण विषय को समझना सरल हो जाता है। शिक्षक तथा विद्यार्थी दोनों ही व्यवस्थित ढंग से शिक्षण और अधिगम का कार्य कर सकते हैं। इस विधि के द्वारा विद्यार्थी विषय का अध्ययन अधिक गहनता से करता है। परीक्षा के समय छात्रों को गेस पेपर या गाइड जैसी पुस्तकों का सहारा लेना नहीं पड़ता है। अब इसका दोष जानेंगे यानी डीमेरिट। डीमेरिट्स अब जानेंगे। अल्पकालीन मूल्यांकन के दोष निम्नलिखित हैं। इसमें शिक्षक को अधिक कार्य करना पड़ता है। शिक्षण के कार्यों के अतिरिक्त शिक्षक को अनेक प्रतिलेखों एवं पंजिकाओं का रख रखाव करना पड़ता है। समय एवं अर्थ के दृष्टिकोण से ये अधिक खर्चीले होते हैं। कभी-कभी शिक्षक का पक्षपातपूर्ण व्यवहार बार-बार मूल्यांकन को प्रभावित करने लगता है। अब जानेंगे दीर्घकालीन या योगात्मक मूल्यांकन यानी long term of summative evaluation. योगात्मक मूल्यांकन का अभिप्राय उस मूल्यांकन से है जो सत्र के अंत में वार्षिक परीक्षाओं के रूप में किया जाता है। अंततः इसके अंतर्गत वे एकत्रित मूल्यांकन करते हैं जिनके आधार पर कक्षोन्नति, चयन, पदोन्नति, भविष्यवाणी इत्यादि की जाती है। इस प्रकार के मूल्यांकन में पूरे सत्र का कुल मूल्यांकन आता है। अब इसका लाभ यानी मेरिट्स जानेंगे। दीर्घकालीन मूल्यांकन के लाभ निम्नलिखित हैं।
ए, समय एवं अर्थ के दृष्टिकोण से यह कम खर्चीली होती है। बी, प्रशासनिक दृष्टिकोण से भी यह आसान होती है क्योंकि इनकी तैयारी, व्यवस्था, प्रतिलेखन भी एक ही बार तैयार करना पड़ता है। सी, शिक्षक के लिए भी अधिक कार्य नहीं बढ़ता है। डी, पूरे पाठ्यक्रम को इकाइयों में विभाजित नहीं करना पड़ता और एक ही बार में पूरे विषय की परीक्षा ले ली जाती है। अब इसका दोष जानेंगे यानी डीमेरिट्स। दीर्घकालीन मूल्यांकन में निम्नलिखित दोष होते हैं। ए, दीर्घकालीन परीक्षाओं की वैधता एवं विश्वसनीयता कम होती है क्योंकि पूरे पाठ्यक्रम के कुछ ही अंशों का प्रतिनिधित्व प्रश्न पत्र में होता है। बी, इससे गेस पेपर, गाइड, चयनित अध्ययन, कोचिंग को बढ़ावा मिलता है। विद्यार्थी विषय की गहनता से अध्ययन नहीं करता। सी, विद्यार्थी को अपने में सुधार लाने का अवसर नहीं दिया जाता है। डी, शिक्षक भी अपनी प्रभावशीलता को नहीं जान पाता है। दोनों प्रकार के मूल्यांकन लाभप्रद हैं। अतः एक विद्यालय में दोनों ही प्रकार की मूल्यांकन प्रणाली को अपनाना चाहिए। ये दोनों प्रकार के मूल्यांकन एक दूसरे के पूरक भी हैं। विद्यालय में वार्षिक मूल्यांकन के अलावा साप्ताहिक, मासिक मूल्यांकन भी अवश्य होना चाहिए, तभी विद्यालय के शिक्षण एवं अधिगम में सुधार किया जा सकता है। मूल्यांकन प्रक्रिया के पद यानी स्टेप्स ऑफ इवैल्यूएशन प्रोसेस। सामान्य उद्देश्यों का निर्धारण करना, विशिष्ट उद्देश्यों का निर्धारण करना, इस जिससे क्या होगा कि शिक्षण बिंदुओं का चयन करना, अधिगम क्रियाएं, व्यवहार परिवर्तन, विद्यार्थी का मूल्यांकन करना और पृष्ठपोषण। इस प्रकार से मूल्यांकन प्रक्रिया का पद है, प्रोसेस इस प्रकार से किया जाएगा। शैक्षिक मूल्यांकन का क्षेत्र क्या है यानी स्कोप ऑफ educational इवैल्यूएशन। तो पहला है शारीरिक विकास का मूल्यांकन यानी इवैल्यूएशन ऑफ फिजिकल डेवलपमेंट। शारीरिक विकास का तात्पर्य विद्यार्थी के स्वास्थ्य संबंधी मूल्यांकन से है। विद्यार्थी के उचित मानसिक विकास के लिए उसे स्वस्थ भी होना चाहिए। शारीरिक विकास के मूल्यांकन हेतु विद्यार्थी का समय समय पर अच्छे चिकित्सक द्वारा निरीक्षण हो, होना चाहिए और किसी भी प्रकार के शारीरिक दोषों से दूर करने हेतु सही समय पर चिकित्सक की राय लेनी चाहिए। शारीरिक विकास हेतु एक विद्यालय को निम्नलिखित बातों पर ध्यान देना चाहिए। ए, विद्यार्थी की प्रत्येक सत्र में एक बार शारीरिक जांच कुशल चिकित्सक द्वारा करवाई जाए। बी, ऐसे विद्यार्थियों की जिनमें किसी प्रकार की शारीरिक अपंगता है उनका रिकॉर्ड रखना चाहिए। सी, विद्यार्थियों की शारीरिक क्षमता का मूल्यांकन एक निश्चित समयावधि के बाद अवश्य होना चाहिए। डी, अगर किसी विद्यार्थी में कोई असामान्यता हो तो उसके अभिभावक को तुरंत सूचना देना चाहिए।
बी, दूसरा मूल्यांकन है सामाजिक विकास का मूल्यांकन यानी इवैल्यूएशन ऑफ सोशल डेवलपमेंट। विद्यार्थी विद्यालय में शिक्षकों तथा अनेक अन्य विद्यार्थियों के संपर्क में आते हैं और अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं। इसके परिणाम स्वरूप विद्यार्थी में सहानुभूति, सहयोग, सहभागिता तथा अनुशासन जैसी क्षमताओं का विकास होता है, जो उन्हें एक कुशल सामाजिक प्राणी बनाते हैं। इस उद्देश्य हेतु विद्यालय को निम्नलिखित कार्य करने चाहिए। पहला कार्य करना चाहिए क्या? तो विद्यार्थी के दिन प्रतिदिन की गतिविधियों जैसे प्रार्थना सभा में भाषण, खेल कूद कार्यक्रम, गाइडिंग या स्काउटिंग इत्यादि की ओर ध्यान दिया जाए तथा उन्हें रिकॉर्ड कर लिया जाए। बी, इन कार्यक्रमों के प्रति विद्यार्थी का दृष्टिकोण किस प्रकार का है। सी, विद्यार्थी का अपने मित्रों एवं सहपाठियों के साथ व्यवहार किस प्रकार का है। सामाजिक विकास का पता लगाने के लिए सामान्य शिक्षक निरीक्षण विधि का ही प्रयोग करते हैं, परंतु विशेष परिस्थितियों में रेटिंग स्केल या प्रश्नावली की या समाजमिति की सहायता ली जा सकती है। तीसरा प्रकार का मूल्यांकन है व्यक्तित्व के विकास का मूल्यांकन यानी इवैल्यूएशन ऑफ पर्सनालिटी डेवलपमेंट। इसके अंतर्गत है, देखिए क्या मूल्यांकन होता है। व्यक्तित्व के अंतर्गत मनोवैज्ञानिक गुण जैसे मिलनसारिता, समाज सेवा, बुद्धि, चरित्र, स्वभाव मनोवैज्ञानिक तथा वेशभूषा, शारीरिक गठन, वाणी जैसे शारीरिक गुण समाहित होते हैं। विद्यालय का यह प्रयास होता है कि वह विद्यार्थी में इन सब गुणों का विकास कर एक अच्छे व्यक्तित्व को विकसित कर सके। विद्यालय में व्यक्तित्व विकास के लिए निम्नलिखित प्रयास किए जाने चाहिए। ए, विद्यार्थी को प्रतिदिन अपनी डायरी बनाने को कहना चाहिए जिसमें वह अपनी प्रतिदिन की घटनाओं का विवरण लिखे। बी, शिक्षक को विद्यार्थी के व्यवहार का निरीक्षण करना चाहिए और असामान्य व्यवहार करने वाले विद्यार्थियों के बारे में अपनी डायरी में नोट करना चाहिए। सी, विशेष व्यवहारों का पता लगाने के लिए विभिन्न व्यक्तित्व परीक्षणों की सहायता लेनी चाहिए। समय समय पर टीएटी एवं सीएटी व्यक्तित्व मापनियों की सहायता से विद्यार्थियों का व्यक्तित्व मापन करना चाहिए। चौथा प्रकार का मापन है शैक्षिक उपलब्धियों का मापन यानी इवैल्यूएशन ऑफ educational अचीवमेंट। विद्यालय में शैक्षिक उपलब्धियों का मापन करने के लिए मासिक तथा सत्रिक परीक्षाएं ली जाती है। विद्यार्थियों को कक्षोन्नति भी इन्हीं परीक्षाओं के आधार पर दी जाती है। शैक्षिक उपलब्धियों को जांच करनी है तो विद्यालय में निम्नलिखित क्रियाएं होनी चाहिए। ए, विद्यालय का प्रतिदिन कार्य नियमित रूप से जांचा जाए। बी, जब कोई विद्यार्थी को गृह कार्य दिया जाता है तो शिक्षक को उसका मूल्यांकन अवश्य करना चाहिए। सी, प्रत्येक शिक्षण इकाई के समाप्त होने पर प्रत्येक माह विद्यार्थियों की परीक्षा लेनी चाहिए।
डी, विद्यार्थियों को जो भी प्रदत्त कार्य यानी असाइनमेंट दिए जाए उनका मूल्यांकन भी अवश्य होना चाहिए। डी, सत्र पूरा होने पर वार्षिक परीक्षाएं भी अवश्य होनी चाहिए। थॉर्नडाइक के सीखने के सिद्धांत का शैक्षिक आशय एवं मूल्यांकन। थॉर्नडाइक ने सीखने के सिद्धांत में शैक्षिक उपयोगिता एवं शैक्षिक आशय को महत्व दिया है। इन्होंने शिक्षा मनोविज्ञान की पुस्तक भी लिखी जिसका प्रकाशन 1913 में हुआ। थॉर्नडाइक का मत था कि कक्षा के उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव स्पष्टतः परिभाषित होनी चाहिए तथा वे शिक्षार्थियों की क्षमताओं यानी कैपेसिटीज की पहुंच के भीतर होनी चाहिए। थॉर्नडाइक के सीखने के सिद्धांत का शैक्षिक आशय यह है कि शिक्षार्थी का व्यवहार बाह्य पुनर्बलकों यानी एक्सटर्नल रेनफोर्सेज से अधिक प्रभावित है, आंतरिक प्रेरणा यानी इंटरनल मोटिवेटिव इंटरनल मोटिवेशन से कम। शिक्षकों को चाहिए कि वे छात्रों को सही अनुक्रिया करने के लिए प्रेरित करें और यदि वे सही अनुक्रिया करते हैं तो उन्हें पुरस्कार यानी रिवार्ड दें। थॉर्नडाइक का मत था कि कक्षा में छात्रों द्वारा सीखे गए कौशल यानी स्किल्स का वास्तविक जिंदगी रियल लाइफ में तभी हस्तांतरण होगा जब दोनों परिस्थितियों काफ़ी समान हो। यह बात थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित शिक्षण हस्तांतरण के समरूप तत्व सिद्धांत से स्पष्ट हो जाता है। छात्रों को प्राय कठिन विषयों को पढ़ने पर बल नहीं देना चाहिए। थॉर्नडाइक के अनुसार अध्यापन यानी टीचिंग की सबसे महत्वपूर्ण विधि वह होती है जिसमें शिक्षक को यह स्पष्ट रूप से पता होता है कि उसे क्या पढ़ाना है। अब हम पढ़ेंगे परीक्षोपयोगी तथ्य। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है परीक्षा के दृष्टिकोण से, तो अच्छे से समझिएगा। मूल्यांकन एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो शिक्षा की संपूर्ण प्रणाली का अभिन्न अंग है तथा जिसका शैक्षिक उद्देश्यों से घनिष्ठ संबंध है। अल्पकालीन मूल्यांकन के द्वारा विद्यार्थी के विकास तथा पाठ्यक्रम के विकास का पता लगाया जाता है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन का तात्पर्य शैक्षिक एवं सशैक्षिक क्षेत्र के मूल्यांकन से है। बच्चों का मूल्यांकन सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा होना चाहिए। विद्यालय आधारित आकलन में बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमताओं को बेहतर जानते हैं। आकलन का उद्देश्य बालकों की अभिवृद्धि क्षमता तथा ज्ञान का स्तर इत्यादि का मापन करना होता है। आकलन मूल्यांकन की संक्षिप्त प्रक्रिया है। आकलन के माध्यम से विद्यार्थियों और शिक्षकों की फीडबैक की प्राप्ति भी होती है।
आकलन करने का सर्वाधिक उपयुक्त तरीका शिक्षण अधिगम में अंतर्निहित प्रक्रिया है। नवीन ज्ञान तथा नवीन प्रतिक्रियाओं का अर्जन करने की प्रक्रिया अधिगम कहलाती है। अधिगम के माध्यम से बालक को कक्षा में दी गई शिक्षा को कितना आत्मसात व सीख पाया, इसकी जानकारी आकलन के माध्यम से ही होती है। आकलन शिक्षण अधिगम का ही भाग है। तो इस प्रकार से यह अध्याय यहाँ समाप्त होता है। लूसेंट बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का अन्य वीडियो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा या प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब देखते रहिए मेरे चैनल। जय हिंद।